आच्छ का वर्दान, खुशी की खोराक द्वारा, मन और बुद्धी को शक्तिशाली बनाने वाले, अच्छल अडोल भवर, आये इस वर्दान का स्वरूप बने, अम्शादे ब्रुगटी सिंखासन पार, अपने सत्थे स्वरूप में, विराजमान हो जाएं, और स्मृती मिलाएं, उन सब प्राप्तियों को, जो स्वयम परम्पिता परमात्माने, इस पुरुश्यो तम्ट संगम युकपार, हमें अपना बच्चा बना कर दी है, संपूर्ण संसार में, पाँच हजार वर्ष के इस ड्रामा में, खुद भगवान, जिन से मिलने, परमधाम छोड़ कर आए, उन कोटों में कोई, कोई में भी कोई, मैं हूँ, कभी स्वप्न में भी, ख्वाब और खयालों में भी नहीं था, कि वही परमात्मा, जिसके लिए, मैं व्रत उपवास रख रही थी, जिसके दर्शन के लिए, मैं पूजा पाट, तीरत यात्राएं कर रही थी, वो मेरा बाबा बन जाएगा, और शिक्षक बन, मुझे रोज बढ़ाएगा, रोज सत्गुरु बन, मुझे पर दिफ्वे वर्दान लुटाएगा, वहाँ, कितना अश्रेष्ट भाग्य है मेरा, ओ मेरे बाबा, आप मेरे जीवन में जब से आये हो, तब से मुझे मेरी शक्तियों का, मेरे अस्तित्व का, मेरे गुणों का, बोध हो गया है, जीवन को लक्षे मिल गया है, हर श्वास में हर बल इश्वरिय प्राप्तियों से, परमात्म खजानों से, मैं स्वयम को भरपूर अनभव करती हूँ, सफलता तो मेरे गले का, हार बन गई है, विजय का तिलक, खुद आपने, मेरे मस्तक पर लगा दिया है, अनभव करते जाएं, और शिव बाबा के गुण गाते जाएं, वहा मेरे बाबा, वहा, मेरे संसार हो आप, जीवन का सार हो आप, अनभव करें, जिसे आनंद मैं, खुशियों भरे गीत हर पल, मेरे मन में, रिदय में, बच रहे हैं, अन्तरवान और वुद्धी, खुशियों की खुराग से, संतुष्ट, त्रप्त हो रही है, फील करते जाएं, शक्ति शाली, श्रेष्ठ संकल्पों से, समार्थ सशक्त होती, बुद्धी और मन को, यान तरिक तंदरुस्ती, ये खुशियों भरी खुराग, मिर्यान तरिक स्थिती को, इतना शक्ति शाली बना रही है, कि बाईये परिस्थितिया, कमसोर नजर आती है, परमात्म ज्ञानव शक्तियों से, मैं अच्छल अडोल बन गई हो, माया का कोई रोप, मुझे हिला नहीं सकता, ओम शाते झाल झाल